Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की जबरदस्त और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे Lubna Zaidi जी को, जो है तो पाकिस्तानी मूल की, पर वो यूके की सिटीजन है। और खास बात यह है कि Lubna Zaidi जी ना सिर्फ खूबसूरत हैं बल्कि इंटेलिजेंट होने के साथ साथ वो बहादुर भी हैं और बेबाक भी हैं और जबरदस्त तरीके से अपनी बातों को एक्सप्रेस करती हैं। और इस वीडियो में वो बात करेंगी अपने लाइफ स्टोरी के बारे में और खासकर अपने एक्सपीरियंसेस आपसे शेयर करेंगी। तो ये वीडियो बहुत ही जबरदस्त होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। और मैंने Lubna Zaidi जी का जो चैनल है, उनके एक्चुअली में दो चैनल है, उन दोनों की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप उनके चैनल को भी जाके जरूर सब्सक्राइब करें और जरूर उनकी वीडियोस को लाइक करें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
मैं सोने जा रही थी और सोते वक्त मुझे अपना बचपना याद आ रहा था और मैं वही सोच रही थी कि अब आज जो है मेरे सारे जो करीब दोस्त हैं वो हिंदू हैं और मेरा आज एक भी दोस्त ऐसा नहीं है जो मुसलमान है। और इसमें बहुत फ़र्क है मेरी अब जो ज़िंदगी है और जब मैं छोटी थी उस ज़िंदगी में मेरा काफ़ी फ़र्क है, क्योंकि जब मैं छोटी थी मेरे सिर्फ मुसलमान दोस्त होते थे और जब मैं छोटी थी तो मैं एक्चुअली हिंदुओं को पसंद नहीं करती थी और उसी के बारे में मैं बात करना चाहती हूँ कि क्यों नहीं करती थी मैं हिंदुओं को पसंद। मेरी अम्मी ने मुझे अच्छी तरबियत दी थी, वो कभी किसी के लिए दिल में नफ़रत नहीं डालती थी और यही सिखाती थी कि हम लोग सबसे बातचीत रखें, सबको अच्छा समझें, सबसे घुले मिलें। मगर मेरा एक रिश्तेदार था, मैं उनके बारे में ज़्यादा बोलना नहीं चाहती हूँ क्योंकि ऑफ कोर्स वो मैं नहीं चाहती कि मेरी वीडियो देख के वो अपसेट हों। मगर मेरी जो एक रिश्तेदार था जो मेरे करीब था वो काफ़ी जहर घोलता था, घोलता था, घोलती थी, मैं बोलूँगी नहीं कि कौन है, हिंदुओं को लेके और यहूदियों को लेके काफ़ी जहर कि हिंदू तो गाय का पेशाब पीते हैं, हिंदू तो आ, काफिर होते हैं या पता नहीं क्या क्या पूजा करते हैं बुतों की और इस टाइप का पता नहीं क्या क्या बातें मुझे बोली गई थी जब मैं छोटी थी। तो मेरा दिल नहीं चाहता था कि मैं हिंदुओं से बात करूं या हिंदुओं के साथ बैठ के मैं खाऊं। मुझे तो बताया गया था, उस रिश्तेदार ने मुझे बताया था कि हिंदू तो बहुत बुरे लोग होते हैं, उस लिहाज से कि यानी इतने गंदे होते हैं और उनके साथ तो खाना भी नहीं चाहना चाहिए, इनके साथ तो दोस्ती भी नहीं रखनी चाहिए। तो जब मैं स्कूल में होती थी और मैं खाना खा रही होती थी लंच टाइम पे, तो और कोई हिंदू आके बैठता था तो मेरा खाना ऐसे लगता था यार हराम हो गया, मैं खा ही नहीं सकती अब, क्या ये है, क्यों आके बैठा ये इंसान, मैं ये तो हिंदू है, मैं तो खा नहीं सकती हूँ।
और मैं तो अपने दूसरे दोस्तों को भी मैं बोलती थी जब मैं छोटी थी, यानी दस साल की मैं होंगी, कि यार ये हिंदू हैं तो मैं नहीं खा सकती हूँ। हालांकि उन दूसरे कुछ दोस्त को इतना मसला नहीं था, मगर क्योंकि मेरा रिश्तेदार जो है उस वक्त मेरे कान भरे जा रहे थे छोटी उम्र में, तो मुझे मेरे ऊपर काफ़ी बुरा असर हुआ था इस चीज़ का। और हैरानगी की बात ये है कि आज इतने साल बाद मेरे सारे दोस्त हिंदू हैं और एक भी मुसलमान नहीं है, बल्कि मेरे तो मुसलमानों से बनती ही नहीं है भाई। मुझे बहुत ही अजीब सी सोच लगती है, ऊट पटांग बातें, ऊट पटांग हरकतें, और मेरा दिमाग पूरा चेंज हो चुका है क्योंकि मुझे अपनी ज़िंदगी में जितने भी मेरे दोस्त हैं, जैसे मैंने आपको बोला करीबी दोस्त वो सारे हिंदू हैं, मुझे ये एहसास हुआ जैसे मैं बड़ी होती गई कि एक्चुअली ज़रूरी नहीं है कि अगर अगर कोई आपके मज़हब से है तो वो अच्छा इंसान है और अगर कोई आपके मज़हब से नहीं है तो वो बुरा इंसान है। और जैसे मैं बड़ी होती गई मेरे अपने मज़हब के लोग मुझे इतने बुरे बुरे मिले कि मेरा उनसे भरोसा हट हट गया और दूसरे मज़हब के लोग मुझे इतने अच्छे मिले कि मुझे फिर समझ में आ गया कि मज़हब से नहीं होता होता है कि आप किस टाइप के इंसान हैं। इंसानियत होनी चाहिए, आपको अच्छा इंसान बनना चाहिए। और यहूदियों के बारे में भी मुझे बताया गया था, एक तो मुझे पता नहीं था कि यहूदी किस चीज़ को बोलते हैं, मुझे पता नहीं था कि ज्यूइश लोगों को बोलते हैं। तो मेरे जो रिश्तेदार था या थी, मैं बोलूँगी नहीं कि कौन, मगर उन्होंने बोला था यार कि यहूदी जो हैं उन्होंने तो हमारे प्रॉफिट को मारा और जहर दे दिया था और ये लोग बहुत बुरे लोग होते हैं, ये तो दुश्मन हैं हमारे, और पता नहीं क्या क्या अजीब अजीब बातें। मुझे तो आधी बातें समझ में भी नहीं आती थी, मगर मुझे बस ये समझ में आता था कि हम मुसलमान हैं, हम सबसे बेहतर हैं, हम सबसे अच्छे हैं और हम साफ़ सुथरे हैं, हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं और हमें आखिरी मैसेज दिया गया है गॉड का और ये पता नहीं क्या फलाना और ये सब इस टाइप की बातें करी जाती थी और मेरे ऊपर काफ़ी बुरा असर हुआ था। ये जो है कहानी मुझे बचपन के बारे में मैं इसलिए सोच रही थी क्योंकि कुछ हफ्ते पहले मेरा जो बेटा है वो स्कूल से आया और उसने मुझे बोला कि वो अंग्रेज़ी में बात करता है, मगर उसने मुझे बोला कि अम्मी एक लड़की है मुसलमान मेरे क्लास में और और वो तो ये बोल रही थी कि हम मुसलमान हैं तो हम तो किसी और से दोस्ती रख नहीं सकते मुसलमानों के अलावा। तो जब उसने मुझे ये कहानी बताई तो मैं इतनी हैरान हुई और मुझे बहुत बुरा लगा और मैंने अपने बेटे को बैठ के समझाया कि नहीं बेटा ऐसे नहीं होता, हम सबसे दोस्ती रखेंगे, हम ऐसा किसी के मज़हब से नहीं पता चलता कि कौन अच्छा है कौन बुरा। और मैंने अपने बेटे को ऐसे समझाया तो उसको समझ में आया। मगर फिर मैं दूसरे दिन सोचती रही, यही कुछ हफ्ते पहले की बात है, फिर मैं कुछ दिन दूसरे दिन सोचती रही यार कि मुझे बुरा लग रहा है कि किसी दूसरे बच, मुसलमान मुसलमान बच्चे ने मेरे बेटे को ये बोला, मगर मैं खुद ऐसी होती थी।
जब मैं छोटी थी मैं खुद ऐसी होती थी कि मैं इस टाइप की बातें तो मैं खुद करती थी कि यार इससे बात नहीं करो तो हिंदू है, वो नहीं करो, ये नहीं करो, उसके साथ नहीं बैठो। मैं खुद ऐसी थी अजीब सी। तो जिस बच्चे ने, जिस लड़की ने मेरे बेटे को मिसगाइड करने की कोशिश करी, और याद आप रखें कि वो सिर्फ सात साल का है मेरा बेटा, तो उसकी भी कान भर भर रहा होगा कोई उसके घर में, उस लड़की के। जैसे मेरा रिश्तेदार जो है, मेरा, मेरे कान भर रहे थे, तो जो लड़की अब मेरे बेटे को मिसगाइड कर रही, करने की कोशिश जो, जो कर रही थी, उस, उसका भी कोई रिश्तेदार उसको मिसगाइड कर रहा है घर में बैठ के, गलत बता रहा है, गलत समझा रहा है। और ऐसे ही नफ़रत होती है मुसलमानों के दिल में। अच्छे भी मुसलमान होते हैं जो इस टाइप की बातें बिल्कुल भी अपने बच्चों को नहीं बताते हैं, मगर कुछ लोग जो हैं अच्छे नहीं होते हैं। और मैंने ज़्यादातर मुसलमानों में ये देखा है कि दूसरे मज़हब के लोगों को बुरा बोलना, अपने मज़हब के लोगों को अच्छा बोलना, भले इसमें कोई सच्चाई है या नहीं है, और ऊट पटांग इस टाइप की अजीब अजीब बातें सिखाना। और जैसे मैंने बोला कि मेरी अम्मी ने मुझे इस टाइप की तरबियत बिल्कुल भी नहीं दी, मगर मेरे जो रिश्तेदार थे वो करीबी, उन्होंने मिसगाइड करा। और शायद तो मेरी अम्मी को, मेरी अम्मी को तो पता भी नहीं था कि मेरे जो रिश्तेदार हैं उनके जो, उनकी, उनकी यानी मैं बोलना नहीं चाहती कि कौन, कि ऑफकोर्स वीडियोस मेरी सारी देखते हैं और मैं किसी को दुख नहीं पहुंचाना चाहती हूँ, मगर मेरी अम्मी का ही वो रिश्तेदार हैं, तो मेरी अम्मी को पता भी नहीं होगा कि उन्होंने इस टाइप की बातें मेरे साथ करी जब मैं छोटी थी, और गलत गलत बातें। कुछ नहीं, सबसे ज़्यादा अच्छे दोस्त मेरे हिंदू हैं, मुझे बड़े पसंद हैं, मेरी सोच मिलती है। और मुझे बहुत अफसोस होता है कि यार जब मैं बहुत छोटी थी, जब मैं दस साल की थी, तो इस टाइप की मेरी सोच थी। ऑफकोर्स मेरी गलती नहीं थी, मैं खुद बच्ची थी, मैं खुद इनोसेंट थी, मगर बच्चों के कान बिल्कुल भी भरना नहीं चाहिए। बच्चों को प्यार सिखाना चाहिए, नफ़रत नहीं सिखाना चाहिए। और दुनिया में जो जितनी भी दहशत गर्द हैं, वो दहशत दहशत गर्द बोलते हैं ना, सॉरी मैं आपको मुझे पता होगा कि मैं यूके में पैदा हुई हूँ, यूके में ही रहती हूँ, तो मेरी हिंदी उर्दू आप लोगों की जितनी अच्छी नहीं है, तो कुछ लफ्ज़ हो सकता है मैं गलत बोल दूँ, तो प्लीज़ माफ़ कर देगा। मगर जो दहशत गर हैं, गर या गर्द बोलते हैं पता नहीं, वो ऐसे ही पैदा होते हैं कि बचपन से उनको नफ़रत सिखाई जाती है, फिर जैसे बड़े होते हैं उनका ब्रेन वॉशिंग करी जाती है और इस टाइप की चीज़ें उनको सिखाई जाती हैं, तो फिर वो आतंकवादी और इस टाइप के लोग बनते हैं, टेररिस्ट एक्सट्रीमिस्ट किस्म के। ये चीज़ बहुत छोटी, ये जो बीज डाला जाता है नफ़रत का, ये छोटी उम्र में डाला जा, जाता है। और जैसे पौधे को पानी इंसान देता है और धूप देता है वो खूबसूरत बनता है, वैसे ही नफ़रत का बीज डाला जाता है और नफ़रत का पानी, नफ़रत की धूप और नफ़रत नफ़रत दिल में डाली जाती है इन बच्चों की, जो फिर बड़े होकर आतंकवादी बनते हैं।
Uh, मैं यूके में रहती हूँ और हालात ठीक नहीं हैं और मैं अब कोशिश करूँगी कि जो बातें मैं अपने दूसरे चैनल पे करती हूँ, अंग्रेज़ी चैनल पे एट Lubna डॉट कैंडिड, जिसका नाम है कैंडिड विद Lubna, वो चैनल का नाम है मेरा। अब मैं उसी टाइप की बातें अपनी इस उर्दू हिंदी वाले चैनल पे करूँगी, Evolve with Lubna, क्योंकि I think वो बातें जो मैं करती हूँ अंग्रेज़ी में वो बहुत ज़रूरी है कि मैं उर्दू हिंदी में भी करूँ, क्योंकि यूके के हालात सही नहीं हैं, वेस्ट के हालात सही नहीं हैं और हालात बहुत ख़राब हैं। आतंकवादी काफ़ी हैं, घुस चुके हैं वेस्ट में, गंद मचाने की कोशिश कर रहे हैं, नफ़रत और बर्बादी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। और मुझे अपने लिए भी डर है, मुझे अपने बच्चों के फ्यूचर के लिए भी डर है, इसलिए मैं आवाज़ उठा रही हूँ। मुझे भी धमकियाँ आती रहती हैं भाई, हालांकि मैं बहुत ही रिस्पेक्टफुली बात करती हूँ मुसलमानों से और इस्लाम को लेके मैं बहुत ही इज़्ज़त से बात करती हूँ और मैं हर मज़हब की इज़्ज़त करती हूँ। मेरा ऐसा कभी भी इरादा का नहीं होगा कि मैं किसी की मज़हब को बेइज्जती करूँ या मैं कुछ बदतमीज़ी करूँ, ना मेरे नेचर में है। मगर जो टॉलरेंस नहीं है बर्दाश्त करने की मुसलमानों में नहीं कि कोई कुछ भी बोले। ये लोग जो हैं, ऑफ कोर्स मैं भी मुसलमान तरीके से मेरी परवरिश हुई है, मगर मैंने देखा है कि दूसरे मज़हब के लोगों के मुकाबले में लोगों में बर्दाश्त तो बिल्कुल भी नहीं कि कोई अच्छा कोई आपको गाइड करना चाहे तो आप समझें कि इंसान क्या बात कर रहा है। ये लोग ना सुनते हैं ना समझते हैं और ख़ुद परेशान होते हैं, दूसरे को भी परेशान करते हैं और इनसे यानी बात ही नहीं इंसान कर सकता है। तो एनीवेज मैं बात अब ये करती रहूँगी अपने चैनल के ऊपर। उम्मीद है कि आप लोग सपोर्ट करेंगे, क्योंकि मुझे धमकियाँ आती रहती हैं, मैं काफ़ी तंग हूँ एक्चुअली। मेरी जो अंग्रेज़ी चैनल है उस पर भी मैंने पोस्ट करें स्क्रीनशॉट जो मुझे आते रहते हैं, Instagram पे भी आते हैं, यूट्यूब पे भी आते हैं, और मैं थक जाती हूँ इन लोगों की बातें सुन के, इनको रिप्लाई करके, इनको समझाने की मैं कोशिश करती हूँ कि यार सुधर जाओ और तुम लोगों को गलत समझाया गया है, गलत चीज़ें बताई गई हैं और इन गलत चीज़ों को लेके अपने दिल में नफ़रत नहीं रखो। ज़िंदगी अल्लाह ने, अल्लाह बोले, गॉड बोले, राम बोले, मेरे नज़र में तो, मेरे नज़र में देखें क्रिएटर एक ही है दुनिया का। मैं गॉड में बिलीव करती हूँ और मैं ये नहीं बिलीव करती कि कि आप एक गॉड, सिर्फ गॉड बोलना चाहिए या राम बोलना चाहिए, अल्लाह बोलना चाहिए। मेरे नज़र में क्रिएटर एक ही है भाई, आप कुछ भी बोलें आपके ऊपर है। तो जो गॉड ने हमें एक ज़िंदगी दी है, हमें वो अच्छी तरीके से गुजारना चाहिए, प्यार प्यार करके, एक दूसरे की मदद करके। ह्यूमैनिटी पहले आप रखें, इंसानियत आप पहले रखें, ना कि आप नफ़रत में अपना टाइम वेस्ट करें और दूसरे लोगों को भी तंग करें। एनीवेज आज के लिए मैं इतना ही बोलना चाह रही थी कि मुझे अपना बचपन याद आ, आ रहा था, मुझे अफसोस हो रहा था कि यार मेरी कोशिश है कि मैं अपने चैनल्स के थ्रू लोगों को कुछ अच्छा सिखा सकूं, कुछ समझा सकूं, मगर कुछ पागल संकी लोग होते हैं कि आप जितना भी उनको अच्छा सिखाने की कोशिश करें उनको गलत ही समझ में आएगा।
एनीवेज, उनके बारे में मैं कुछ भी नहीं बोल सकती हूँ, मगर उम्मीद है कि आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहेंगे। शुक्रिया।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Lubna Zaidi जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा कैसे Lubna Zaidi जी ने किस बहादुरी से ये एक्सेप्ट किया कि पहले उनको हिंदुओं से नफरत करना सिखाया गया, पर जैसे कि मैंने कहा था कि Lubna Zaidi जी ना सिर्फ इंटेलिजेंट है बल्कि वो ओपन माइंडेड भी हैं और उन्होंने टाइम के साथ चीजों को सीखा, वो इवॉल्व हुई और सही गलत का उनको जल्दी अंदाजा हो गया। तो आशा करता हूं कि Lubna Zaidi जी की बातें आपको काफी ज्यादा इंप्रेसिव लगी होंगी और एक बार फिर से चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। और जैसे कि मैंने कहा था कि Lubna Zaidi जी का चैनल जो है वो भी बहुत जबरदस्त तरीके से हमारे देश Bharat में ग्रो कर रहा है, आप उसे भी जाके सब्सक्राइब करें और अपने व्यूज उनके चैनल पे जाके जरूर रखें और उनकी वीडियोस को लाइक करें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी दमदार और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.